एक उंकार सतनां करता पुरख निर्भाओ निर्वैल अकाल मुरत अजोनी से भंगर परसाद जाप आद साचे जोगाद साचे है पी साचे नान के हसी पी साचे गुरुरुप सासंग जीओ कुछ समा गुरुबानी विचार आप जी दे सन मुकर रख सकां उस्तों पहले दस्वें पाथ्षा दे मक्षिश कीती हुई पावन पुवित्र फते सनिमर प्रवान करनी वाही गुरुजी का खाल सा वाही गुरुजी की फते जिस पावन स्थान ते असी बैठे हैं इसनों विद्वानाने अख्याई सतसंगत है सतसंगत दे विच्चियों से की परापत करना है सतसंगत दे विच्चियों सानू मिलदा की है सब तो पहले सानू एक पता होना चाही दावे और उस्तों मिलदा पहले एक पता होवे की सतसंगत किसनों आख दे ने सतसंगत की है किद्रे वी दस वी मनुखान वी कठे कर लेना उसनू सतसंगत नी किया जा सकदा है किद्रे कोई सव पंजाब मनुख कठे हो कि बैजान उसनू सतसंगत नी किया जा सकदा है किद्रे इसी पीड कठी कर ली है उसनों ही सत संगत नहीं किया जा सकदा है क्योंकि पीडां ते बजारां दे वीच बहुत ने श्राब खानेयां दे वीच जुए खानेयां दे वीच वैश्यालियां दे वीच सब जगा ते पीड बहुत है और इस सबनू सतसंगत नहीं किया जा सकदा है किसे देकार कोई व्याज़ शादी है सव पजाबंदे ते उत्थे भी कठ़े हो जानदे किसे देकार मौत हो गई है सव बंदा ते उत्थे भी कठ़ा हो जानदा है और इसनू सतसंगत नहीं किया जा सकदा है गुरुगरंसा माराशचे पाथ्षा जी कलों पुछीए सत गुर्दी सत संगत किसनों आख देहन तो माराशचे पाथ्षा जी दस्ट देने सत गुर्द के अनने सत संगत कैसी जानी है जिते एको नाम वखानी है सत संगत केवल उसे नूँ क्या जा सकदा है जिथे बैट के उस प्रमात्मा दे नाम दा सिमरन कीता जावे सत संगत केवल उसे नूँ क्या जा सकदा है जिथे बैट के उस प्रबू दे नाम नल जुड़िया जा सके सत संगत केवल ओई है जिथे बै के परिपूरुन प्रमात्मा दे नाम दी विचार किती जा सके किद्रे दस भी मनों के कठे हो जान उसनों सत्संगत नहीं किया जा सकता है सत्संगत दी व्याख्या पाईसा पाई गुर्दास जी ने बड़ी कमाल दी किती है पाई गुर्दास जी केंदने तरम शाल करतार पूर साध संगत साच खंड वसाया गुर्णानुक दे जी मारज ने अपनी पिछली उमर दे विच करतार पूर दे विच एक तरम शाला बनाई प्राणी जमाने दे विच जिते बैठ के तरम दी गल किती जान्दी सी जिते बै के प्रमात्मा दे नाम दा सिमनन किता जान्दा उसनो तरम शाला किया जान्दा सी जैसे इसकूला दे विच बच्चे पाठ पड़ दे ने उसनो क्या जान्दा पाठ शाला जिते बैठ के तरम दा पाठ पड़ जान्दा जान्दा उसनो केंदे सन तरम शाला इसे तरम शाला नू आजकल असी गुर्दोरा साब कह देने हैं पराने जमाने चेसदा नाम सी तरम शाला जिते बैठ के तरम दा पाठ पड़ जान्दा सी तो पाईसा पाई गुर्दास जी बख्षिश कर दे हन उकेंदनी गुर्णानुक साब ने एक तरम शाला बनाई तरम शाल करतार पूर साध संगत साचिखंड वसाया पंक्ती एकोई है पर इस विचार बड़े डूंगे दिते हन पाईसाब ने पाई गुर्दाजी के दने गुर्नानिक साथ ने एक तरम शाला बनाई है उस तरम शाला विच बैट के जदों कुछ मनुक्खा ने प्रमातमा दे नाम दा सिम्रन कीता प्रभू दे नाम दा जदों पाठ पड़िया तो पाई गुर्दाजी के नहीं साथ संगत बन गी है तरम साल करतार पुर साथ संगत उस साथ संगत बन गी है तरम साल करतार पुर साथ संगत साच खंड वसाया उस तरम शाला देविच बैट के जदो मनुका ने प्रमात्मा दे नाम दा सिम्रन कीता है तो पाईव साब गुर्दास जी केंदने ओ फिर साच खंड बन गया है जिथे साच खंड बन गया है गुर्णानक साब सचे पाथ्षाजी बाक्षिश कर देने साच खंड वसे निरंकार और देखो जिथे तरम शाला है उत्थे साथ संगत है जिथे साथ संगत है उत्थे साच खंड है जिथे साच खंड है उत्थे गुर्णानक देवजी माराज बक्षिश कर देने साच खंड वसे निरंकार इसे साच खंड देविच निरंकार दा वसा है तो असी कह सकते हैं इसे अधारते जितने मी असी बैठ के साथ संगत कर रहे हां असी सारे इस निरुकारदी गोद बैठे हुए हां तो कि एही निरुकारदे वसे दी जगा है इसे ही पावन स्थान ते निरुकारदा वासा होनदा है होनी सत संगत जिते बैठ के प्रमातमा दे नाम दा सिमरन कीता जान दा है इत्थों सी प्रापत की करना है सब तो पहला सवाल ये है कि मनुखने सत संगत दे विच्चों प्रापत की करना है प्रापत की करना है उस तो पहले हर मनुखनों पता हुए कि सत संगत दे विच्चों मिलदा की है इत्थों सानु मिलना की है मनुखने आपने हरे कामदा एक मकसद रख्या हुए किसे भी मनुखनों सी पुछी है तो रोटी क्यों खाना है उसने अखना मेरा पेट पर सके मेरी पोख मिट सके तो मैं रोटी क्यों खाना पानी क्यों पीता है मेरी प्यास भुझे इस वास्ते मैं पानी पीता है किसे किसान नों सी पुछी है तो इतने कीमती दाने मिटी वीच क्यों पाए है मनुख ने अपने जीवन दे हार एक कामदा एक मकसद रख्या है पर सत संगत विच आउन लगया मनुख दा कोई मकसद नहीं है सत संगत विच आउन दे नाल साडिक की अवस्ता बन जान दी है मनुख ने आज तक इस पासे त्यान दित्ता ही नहीं है ऐसा नहीं कि सारे इस तरह होन और बहुत कट मनुख ऐसे ने जिना ने सत संगत दे विच आउन दा एक मकसद रख्या हुए और मैं अर्ज करन लगां सत संगत दे विच आउन प्रापत की होनदा है पहले ते साउन पता हुए ना इत्तों मिलना की है जैसे एक माँ अपने बच्चे नू बजार विच पेज दवे और इस बच्चे नू पता ही ना होए कि मैं बजार विच यो लइना की है सारा दिन बच्चा डौलदा पजदा दोड़दा खाली हथ शाम नू वापस आ जाएगा क्योंकि इस बच्चे नू पता ही नहीं है कि मैं लैना की है मनुक नू मी आपने मकसद दा पता नहीं है कि मैं किस पासे जाना है सात संगत विच आ रहे हां परित्वसी प्रापत की करना है सानू कुछ भी नहीं पता है गुरू गरंसा महरा जी बानी मख्षिश कर दी है सथ संगत दे विच आपसी की प्रापत करना है सदग्र सच्चे पारसा जी किनने हर रास की कीमत कही ना जाए हरी प्रमात्मा दे नाम दे रास दी कीमत कही नी जा सक दी है परमातमा दे नाम दी कीमत भी नहीं कही जा सकती है उन कीमत देना ते दूर दी गल है सचे पाथशा जी बख्षिश कर दे हन कि कीमत कही भी नहीं जा सकती है चलो मैं किसे वस्तूनू खरीद नहीं सकता मेरे कुल पैसे नहीं हन पर मैं उस दे कीमत दे ला सकता ना भी इतने दी हो सकती है सद्गुर्ण सचे पाथशा जी बक्षिश कर दे हन कि प्रमात्मा दे नाम दे कीमत कही नी जा सकती है सद्गुर्ण जी पावन बाणी दे विच बक्षिश कर रहे हन कि हर रस की कीमत कही ना जाए प्रमात्मा दे नाम दे रास दी कीमत कही नहीं जा सकती है मनुख ने जो कुछ भी संसार विच बनाया है उदी हर एक बनाई होई वस्तू दी कोई ना कोई कीमत दिती जा सकती है लिकिन प्रमात्मा दी बनाई होई छोटी तो छोटी वस्तू दी भी कोई कीमत नहीं है जैसे परिपूर्ण प्रमात्मा ने पाणी बनाया है उस दे बनाये हुए पाणी दी कोई कीमत नहीं है मनुख ने इस पाणी नो फिल्टर करके एक बोतल विच बंद कीता है मनुख ने पाणी नो फिल्टर करके बोतलिच बंद कीता तो इस दे कीमत रख दिती है 15 रुपए, 20 रुपए इस सिरफ पाणी नो फिल्टर करन दी कीमत है पाणी दी कीमत नहीं है क्योंकि पाणी बनाया इस परिपूरुन प्रमात्मा ने मनुख पाणी नी बना सकदा अगर मनुख पाणी बना सके साड़े राजस्तान दी चे पाणी दी बहुत तंगी है वो पाणी बना के अपनी कमी पूरी कर सकदे है पाणी इस प्रमात्मा ने बनाया मनुख पाणी नी बना सकदा जैसे पंखे चल देने इस पक्खे दा कम है बनी होई हवा नू साड़े तक पोँचा देना पर इस पंखे दी कीमत है प्रमात्मा दी बनाई होई हवा दी कोई कीमत नहीं है परमात्मा ने सानु अख्छा दितियां इना दी कीमत कौन दे सकदा है परमात्मा ने सानु जबान दिती इस दी कीमत कौन दे सकदा है इस तरह जे मैं गिंती करां तो बड़ी लंबी लिष्ट बन जान दी है सद्गुर् सच्चे पार्चा केंदने हर रस की कीमत कही ना जाए परमात्मा दे नाम दे रस दी कोई कीमत नहीं है और उप्रापत किता होंदा है हर रस सादू हाट समाए सद्गुर् सच्चे पार्चा केंदने परमात्मा जिस दे नाम दी कोई कीमत नहीं है उसनू प्रापत कीता जा सकदा हर रस सादू हाट समाई हरी प्रमात्मा दा नाम दा रस हाट केंदने दुकान नू साद केंदने साधना करणवाले नू साधना करणवाली दी दुकान तो प्रमात्मा दे उस नाम दी प्रापती कीती जा सकदी है सद्गुर्दी बख्षिश करन उस दे नाम दी सानु प्राप्ती होवे उल्ला चुकान दी शमा वाई गुर्जी का खाल्चा वाई गुर्जी की फति लाई गुर्जी शमा वाई गुर्जी की फति जाइ